हेलो फ्रेंड्स, आज हम अपनी सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं जो कि Shivaji Maharaj की स्टोरी है which is based on this book Challenging Destiny by Medha Deshmukh Bhaskaran. दोस्तों, सबसे uh, पहले जो है हम फर्स्ट चैप्टर से शुरू करते हैं कि Shivaji Maharaj के पेरेंट्स कौन थे, उनका बैकग्राउंड क्या था, कहाँ से आए थे। उसके बाद हम uh, मुग़ल डायनेस्टी पे थोड़ी चर्चा करेंगे कि इन लोगों ने क्या क्या किया। एक्चुअल जो स्टोरी है बहुत ही अच्छी किताब है, आप भी पढ़ सकते हैं। ये आ, इन पब्लिशर्स की है, द वाइट प्लेस। इसमें Shivaji Maharaj और मुग़ल्स के जो भी कारनामे हैं वो लिखे गए हैं। एक्चुअली इसमें ये काफ़ी अच्छी किताब है, सिंपल और कंसाइज इंग्लिश है। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, Shivaji Maharaj जो हैं वो 1630 के अराउंड, 16 फरवरी 1630 के अराउंड वो पैदा हुए थे। 1630, ठीक है, 16 फरवरी। और उनके जो ग्रेट ग्रैंडफादर थे उनका नाम था भोसले बाबा जी। ये जो हैं ये पुणे के देवलगांव डिस्ट्रिक्ट में एक पाटिल के अंडर काम करते थे। पाटिल जो आज आज तो एक सरनेम हो गया, पहले जो पाटिल थे वो पाटिल होते थे हेड ऑफ विलेज, एक विलेज हेड के तौर पे इनको बोला जाता था पाटिल्स को। जैसे देशमुख थे वो एक डिस्ट्रिक्ट के हेड थे, कुलकर्णी जैसे हैं ये अकाउंटेंट्स थे, ठीक है। वैसे ही जागीरदार जो थे ये एक तरह से फ्यूडल लॉर्ड्स कह सकते हो इसे आप, जिनके अंडर अराउंड बीस हज़ार जो है कैवलरी रहती थी। तो जो ग्रेट ग्रैंडफादर थे Shivaji Maharaj के, भोसले बाबा जी, ये देवालगांव डिस्ट्रिक्ट में आ, काम करते थे, एक पाटिल के अंडर ही काम करते थे। काफ़ी इनके पास आ, इतना फाइनेंशियली स्ट्रांग नहीं थे। और इनके जो हैं फिर दो बेटे हुए, मालो मालोजी राजे और विठोजी। मालोजी राजे और विठोजी जो हैं ये समय के साथ वापस आए औरंगाबाद में।
औरंगाबाद में आए एलोरा, जहाँ पे गुफाएँ हैं, उसी के एरिया के आसपास ये दोनों आके सेटल हुए। वहाँ पे इनकी मुलाकात हुई लखनजी राव जादव से। ये जो है देशमुख थे सिंध खेड़ के। और जादव कास्ट जो है मराठाओं में, वो एक्चुअली यादव किंग्स थे जो पहले रूल करते थे महाराष्ट्र के एरिया को। वहीं से जादव कास्ट जो है या सरनेम जो है वो आया है। खैर, और लाखन जी राव की ही बेटी थी जीजाबाई, जिनका विवाह जो है फिर मालोजी राजे के बेटे शाहजी से हुआ। उनके तीन पुत्र हुए, Shivaji Maharaj, संभाजी और वेंकोजी। खैर, जब मालोजी राजे और विठ्ठो जी लाखन जी राव जादव से मिले सिंध खेड़ पे, तो इन्होंने दोनों भाइयों को निज़ाम शाह के आर्मी में भर्ती करवाया। निज़ाम शाह किंगडम था बहमानी मुस्लिम्स का, और ये लोग तुर्किस्तान से आए थे। इन्हीं की आर्मी में इन्होंने लाखनजी राव यादव ने मालोजी रा, राजे और विठ्ठो जी को एक तरह से वहाँ पे नौकरी दिलवाई इनकी मिलिट्री में। और मालोजी राजे की बहादुरी देख के इनको जो है एक तरह से निज़ाम शाह ने प्रमोट कर दिया था, जागीरदार बन गए थे ये। जागीरदार मतलब जिनके पास जो है बीस हज़ार से ज़्यादा कैवलरी होती है आसपास ही इतनी, और इनको एक देशमुख भी बना दिया जाता है। देशमुख मतलब एक डिस्ट्रिक्ट का हेड, जो एक डिस्ट्रिक्ट को हेड करता है उसको देशमुख पहले कहा जाता था, आजकल तो ये एक सरनेम हो गया है। तो मालोजी राजे और विठ्ठो जी जब आर्मी में निज़ाम शाह के में काम करते थे, इन्होंने काफ़ी जो है लड़ाइयाँ लड़ी मुग़ल्स के अगेंस्ट, क्योंकि ये निज़ाम शाह जो थे ये प्राइमरीली शिया थे और जो मुग़ल्स थे वो थे सुन्नी, और वो कॉन्कर करना चाहते थे डेक्कन को। डेक्कन वो एरिया है कि महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्रा, ये एरिया को डेक्कन कहा जाता था। इसे कॉन्कर करना चाहते थे। और आगे हम बात करेंगे कि डेक्कन पे तीन तरह के किंगडम्स का राज था। एक था निज़ाम शाही, जो कि एक तरह से सेंट्रल महाराष्ट्र और लोअर महाराष्ट्र को रूल करते थे औरंगाबाद के आसपास। फिर आदिल शाही किंगडम किंगडम था, फिर कुतुब शाही किंगडम था।
तो मालोजी राजे और विठोजी राजे ने जो है काफ़ी लड़ाइयाँ जीती। उसके बाद शाहजी जो हैं इनके बेटे थे शाहजी और शरीफ जी। तो शाहजी भी एक अच्छे जनरल साबित हुए निज़ाम शाह के, के आर्मी में। इनको भी जो है एक देशमुख का दर्जा प्राप्त था निज़ाम शाह की आर्मी में, और ये खुद भी एक वतनदार और जागीरदार और देशमुख का इनको एक ओहदा प्राप्त था। बाद में इनका जैसे हम आगे अभी और वीडियोस में बात करेंगे, निज़ाम शाह के साथ दौरान यहाँ से यहाँ आते हुए कई सारी घटनाएं घटित हुई। वो मुग़ल डायनेस्टी में भी हम बात करेंगे कि क्या घटनाएं घटित हुई और क्या हुआ कि शाहजी को निज़ाम शाह ने ही एक तरह से निष्कासित कर दिया था। Okay, thank you.